भारत की बर्ती आर्थिक ताकत से चीन का सामराज हिलता नजर आ रहा है दुनिया भर के निवेशकों को भारत का भविश्य एकदम सुनेरा दिख रहा है वहीं चीन अपनी पोजीशन से फिसलने के संकेट दे रहा अनुमान लगाये जा रहा है कि भारत का पुझी करण 2075 तक बढ़कर चार गुना हो जाएगा और ये 12 फीसिदी के साथ चीन के बराबर होगा जबकि तब तक अमेरिका की हिस्सेदारी में 22 फीसिदी तक कमी हो सकती है ऐसे में माना जा रहा कि भारत हर साल लगबग 6-7 फीसिदी की दर से विकास करके चीन की अर्थविवस्था को पीछे चोड़ देगा आखिर इस तरक्की का भारत की आबादी पर क्या असर होगा किस तरह से तेजी से बरती मिडिल क्लास को इसका फाइदा मिलेगा और भारत की अर्थविवस्था में किस तरह के बदलाब देखने को बिलेंगे इन सब सवालों का जवाब हर कोई जानना चाता है इससे सबसे बड़ा फाइदा तो रोजगार और निवेश में बढ़ोत्री के तौर पर होगा दरसल भारत में नए बाजार उबरेंगे तो इससे देश को फाइदा होगा वहीं कई कम्पनिया चीन प्लस वन रेनीती के लिए भारत में मैनिफेक्चरिंग का विकद तलाश रही है भारत में इस manufacturing के आने से यहाँ पर infrastructure का जबरदस्थ विकास होगा इससे भारत की विकास दर बढ़ेगी ग्रहाकों की खबत में इजाफा होगा जिससे निवेश के नए मौके मिलेंगी विकास की इस बयार के बहने पर भारती शेयर बजार में तेजी देखने को मिलेगी फिलहर विदेशी निवेशक भारत और चीन के बजार की तुलना कर रहे हैं वो ये तैग कर रहे हैं कि उन्हें की इस देश में निवेश करने पर जादा फायदा मिलेगा उभरते देशों के शेर बाजारों के लिस्ट में भारत जहां ताइवान को पीछे छोड़ कर आगे निकलने का दम दिखा रहा मही चीन के शेर बाजार में बिकवाली जारी है ऐसे मैंनुमान है कि चीन पहले जैसी उची विकास दर हासिल नहीं कर पाएगा और वहाँ पर मौझूद मौकों की संख्या सेमित हो जाएगी भारत की अर्थविवस्था में तेजी आने पर प्रती व्यक्ति आये में भी बढ़ोत्री होगी इसके अलावा भूरा नितिक तनाव बढ़ने से भी भारत को कारोबार बढ़ाने में मदद मिले आशंका जताई जा रही है कि आने वाले बर्सों में चीन और अमेरिका के अलावा जापान, देक्षिर कोरिया और यूरोप के बीच भी इस तरह का तनाव बढ़ सकता Bureau Report भारत प्रुब बढ़ सकता है